अब डरपोक मुख्यमंत्री। राजनीति में नीतीश कुमार जी ऐसा कमजोर मुख्यमंत्री अब बिहार को मिला है। नीतीश कुमार अब कुछ नहीं बिहार के लिए कर सकते। जनता दल यूनाइटेड तो की हवा निकल चुकी है और शर्म नहीं लग रहा है। आपकी पुलिस के नाक के नीचे शराब बिक रहा है।
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा। छपरा में जहरीली शराब से मौतों के बाद बिहार में सियासत तेज हो गई है। इसको लेकर लगातार विपक्षी पार्टियां हमलावर हैं। इस बार भी बीजेपी के द्वारा बिहार सरकार पर जमकर निशाना साधा गया। बिहार में शराबबंदी को लेकर सवाल खड़े किए गए। इसको लेकर बीजेपी के नेता samrat chaudhary ने भी बिहार सरकार पर निशाना साधा है और कई गंभीर आरोप लगाए हैं। सबसे पहले तो सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं samrat chaudhary.
200% शराबबंदी 100% बंद रहे और गुजरात से इनको कंपटीशन करना चाहिए। ये लोग कहते हैं ना कि गुज आप शराबबंदी चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, एकदम चाहते हैं, 100% नशाबंदी चाहते हैं। और आपको तुलना करना चाहिए। कहते हैं यूपी और अ, उत्तर अ, हरियाणा से शराब आता है। अरे आपको शर्म नहीं लगता है कि आप मुख्यमंत्री हैं, आप होम मिनिस्टर हैं और शर्म नहीं लग रहा है? आपकी पुलिस के नाक के नीचे शराब बिक रहा है और पूरा पुलिस का तंत्र शराब में काम कर रहा है। स्प्रिट वहाँ के थाने से निकलकर लोगों के घर तक पहुँचा और शराब बना। आपको तुलना करना है तो गुजरात से कीजिए ना, कितने लोग मरे। बिहार में आंकड़ा है कि 23 लोग ही मरे हैं। पहला पूरे साल में ये रिपोर्ट पूरी तरह फर्जी है, क्योंकि ये बिहार सरकार रिपोर्ट भेजती है, पूरी तरह फर्जी है। नीतीश कुमार फर्जीवाड़ा का काम कर रहे हैं। अब राष्ट्रीय जनता दल के साथ जाने के बाद वो फर्जीवाड़ा पे उतर गए हैं। पहले नियुक्ति घोटाला कर रहे थे, पुलिस वाले लोग की भर्ती हो गई जून में और नियुक्ति पत्र दे रहे थे नवंबर में। भी कर्मचारी चयन आयोग की नियुक्ति हुई है 11,329 लोगों की, तो उसको नियुक्ति दे रहे थे नवंबर में। तो ये लोग अब बेशर्म सरकार है, इससे अधिक इन लोगों का ब्रॉल।
गुजरात मॉडल लागू होना चाहिए शराबबंदी को लेकर।
एकदम गुजरात में 4 लाख लोग जेल में हैं क्या? बिहार में चार लाख सौ, चार लाख से अधिक लोग शराब में गरीब लोग जेल में हैं। बड़े लोगों को तो बेल मिल जा रही, लेकिन जो गरीब लोग हैं वो जेल में हैं। तो आप गुजरात से तुलना कीजिए ना, गुजरात मॉडल इस देश में चल रहा है तो गुजरात मॉडल की बात कीजिए। अब डरपोक मुख्यमंत्री है, डरपोकी ये है, ये लोग को कोई हिम्मत नहीं है।
राजनीति में नीतीश कुमार जी ऐसा कमजोर मुख्यमंत्री अब बिहार को मिला है, ये अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। नीतीश कुमार अब कुछ नहीं बिहार के लिए, बिहार अब पूरी तरह त्रस्त हो रहा है। आप देख रहे हैं जहरीली शराब में इतने लोग मर रहे हैं और मुख्यमंत्री आराम से बैठे हैं और कह रहे हैं मरेंगे ही। तो नीतीश कुमार जी जैसा कमजोर मुख्यमंत्री अब बिहार को मिला है, इसलिए कोई पॉलिटिकल डिसीजन लेने की औकात इन लोगों की नहीं रह गई। राजद की स्थिति को तो आप देख रहे हैं, राजद तो कुछ बोलने की स्थिति में ही नहीं है और जनता दल यूनाइटेड तो की हवा निकल चुकी है।
तो सुना आपने samrat chaudhary को। samrat chaudhary ने बिहार सरकार पर जमकर निशाना साधा और उन्हें डरपोक और कमजोर मुख्यमंत्री बताया। उन्होंने कहा कि बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार काफी डरपोक हैं और कमजोर हैं, जिस वजह से यहाँ की जनता त्रस्त हो चुकी है। अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।